ये है crankshaft circuit diagram. ये आयशर का 483 B S four engine है। जब भी गाड़ी में क्रैंकिंग रिलेटेड प्रॉब्लम होती है तो इसे चेक करना ज़रूरी है। तो आइए इस डायग्राम को अच्छी तरह जान लेते हैं। ये थ्री पिन का सॉकेट होता है। क्रैंकशाफ्ट का जो कपलर है वो इंजन हार्नेस से आता है। इसकी पिन नंबर वन जो है वो व्हाइट कलर की होती है। ये ईएमएस के एक कनेक्टर के 39 नंबर पे जाता है। इसमें हमें ज़ीरो से 5 वोल्ट सप्लाई आता है, वो चेक करे और कंटिन्यूटी भी चेक करे। इसकी पिन नंबर टू जो है वो रेड और ग्रीन कलर की होती है। ये ईएमएस के एक कनेक्टर के 54 नंबर पे जाता है। इसमें हमें ज़ीरो से 5 वोल्ट सप्लाई आता है, वो चेक करे और कंटिन्यूटी भी चेक करे। इसकी पिन नंबर थ्री जो है वो ब्लैक कलर की होती है। ये ईएमएस के एक कनेक्टर के 38 नंबर पे जाता है। इसमें हमें ग्राउंड मिलता है। ग्राउंड चेक करने के लिए मल्टीमीटर के कंटिन्यूटी पोजीशन पे सेट करें। न्यूट्रलीमीटर की एक वायर सॉकेट के पिन नंबर थ्री में लगाएँ और मल्टीमीटर की दूसरी वायर चैसिस को अर्थ दी, उसमें बीप साउंड आना चाहिए, तब हमारा सर्किट ओके है। इसके बाद दूसरा पोजीशन आता है कि हम सेंसर को चेक करें। तो आइए जानते हैं सेंसर को कैसे चेक किया जाता है। तो चलिए क्रैंक सेंसर को हमें बाहर निकलना है। मल्टीमीटर को ओम्स मी टू के पर सेट करें, फिर हमें जो रेजिस्टेंस मिलेगा वो 800 से 900 के बीच में होना चाहिए। अगर आ रहा है तो ओके है, वरना सेंसर को चेंज कर दे। तो इसी तरह हमें चेक करना जरूरी है। अगर वायरिंग में प्रॉब्लम मिलता है उससे सॉल्व करे या फिर सेंसर में मिलता है तो उससे चेंज करे। ऐसे हाई इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें। Thank you.